जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RADIANT Army Academy के यूट्यूब चैनल पर। मैं अभिनव आपका दिल से अभिनंदन करता हूं। हम लोग Ram Singh Yadav Maths Guide में LCM HCF को डिस्कस कर रहे थे, जिसमें क्वेश्चन नंबर 40 तक हम लोगों का डिस्कस हो चुका था। अब हम लोग 40 नंबर क्वेश्चन से शुरू करते हैं। चलिए, तो आज का सबसे पहला सवाल हमारा है, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करें जिसे 35, 45, 55 से भाग देने पर शेष क्रमशः 25, 35, 45 बचे। मतलब एक ऐसा छोटा से छोटा संख्या बताना है जिसमें अगर 35 से भाग लगाएं तो शेष 25 आए, अगर उसी संख्या में 45 से भाग लगाएं तो शेष 35 आए, अगर उसी संख्या में 55 से भाग लगाएं तो शेष 45 आए। अगर हम ये देखें 35 से भाग लगा रहे हैं तो 25 शेष आ रहा है, मतलब अंतर कितने का है तो 10 का है। अगर 45 से भाग लगा रहे हैं तो शेष 35 आ रहा है, दोनों का अंतर कितने का है तो 10 का है। अगर 55 से भाग लगा रहे हैं तो शेष 45 आ रहा है, मतलब शेष अंतर कितने का है 10 का है, मतलब 10-10 का अंतर चल रहा है। इस कंडीशन में ऐसे सवाल को सॉल्व करने के लिए क्या करना है कि इन तीनों संख्याओं का 35, 45 और 55 का जो भी एलसीएम आएगा, एलसीएम निकालकर उसमें से 10 हम लोग माइनस कर लेंगे, वही हमारा उत्तर होगा। तो चलिए एलसीएम निकाल लेते हैं। अब इसका एलसीएम जो भी मेथड से आप निकालना चाहें निकाल सकते हैं। इसमें क्या करते हैं ना, इन तीनों में सबसे बड़ा नंबर है 55, वो हम लोग पिक कर लेते हैं 55। 55 का कहानी खत्म। अब आते हैं 35। 35 को हम लोग क्या लिख सकते हैं, 7 गुना 5। अब इस 55 में तो 5 तो है ही, 7 नहीं है तो इसको 7 दे देते हैं। 35 का कहानी खत्म। अब आते हैं 45। 45 में नौ पच्चीस पैंतालीस होता है तो 5 तो यहाँ 55 में आ ही चुका है, 9 नहीं आया है तो 9 यहाँ पर डाल देते हैं। अब इन सबको गुना कर लेते हैं, क्या मिल जाएगा, नौ सते तिरसठ और तिरसठ और पचपन को गुना कर लेते हैं, पाँच तिया पंद्रह का पाँच बाकी हो जाएगा एक, और छः पच्चीस तीस और पंद्रह पैंतालीस, पैंतालीस और एक छियालीस का छः बाकी हो जाएगा चार, और छः पच्चीस तीस चार चौंतीस। एलसीएम आ गया तीन हज़ार चार सौ पैंसठ और इसमें से दस हम लोग माइनस कर लेते हैं, क्या आ जाएगा तीन हज़ार चार सौ पचपन। यही हमारा उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। सेम इसी तरीके का सवाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि वह छोटी से छोटी संख्या जिसको क्रमशः चार, पाँच और छः से भाग देने पर शेष क्रमशः एक, दो और तीन बचे, तो वो संख्या बताना है। तो अगर ये देख रहे हैं चार से भाग लगा रहे हैं तो शेष एक बच रहा है, अंतर कितने का है तीन का। पाँच से भाग लगा रहे हैं शेष तो दो आ रहा है, अंतर कितने का है तीन का। छः से भाग लगा रहे हैं तो शेष तीन आ रहा है, तो इन दोनों का अंतर कितने का तीन का। फिर से वही काम करना है और वह छोटी से छोटी संख्या पूछा गया है तो एलसीएम निकालेंगे और इसमें से तीन का अंतर है ना तो तीन को माइनस कर लेंगे, तो चार, पाँच और छः का एलसीएम कितना हो जाता है, इन तीनों का एलसीएम होगा साठ और साठ में तीन माइनस कर लेंगे, हमारा उत्तर हो जाएगा संतावन, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
अगला सवाल हमारा है, वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जिसका यदि तिरसठ, सतहत्तर और 112 से भाग दे तो शेष क्रमशः तीन, पाँच और चार बचे। अब क्वेश्चन में क्या बोला है ना, वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करें जिसमें तिरसठ से भाग लगाएंगे तो तीन शेष बचेगा, सतहत्तर से भाग लगाएंगे तो पाँच शेष बचेगा और 112 से भाग लगाएंगे तो चार शेष बचेगा। इससे पहले जो हमारा सवाल था उसमें ये कह रहा था वह छोटी से छोटी संख्या, लेकिन सेम ऐसा ही सवाल है। इसमें हमसे क्या पूछ दिया है कि वह बड़ी से बड़ी संख्या, छोटी से छोटी संख्या पूछा तो हम लोग एलसीएम निकालें और बड़ी से बड़ी संख्या पूछेगा तो यहाँ हमें एचसीएफ निकालना होगा। लेकिन तिरसठ से भाग लगाने पर दो से तीन शेष आ रहा है तो पहले तिरसठ में से तीन हटा लेते हैं तो आएगा साठ। सतहत्तर से भाग लगाने पर पाँच शेष आ रहा है तो पहले पाँच हटा लेते हैं, सतहत्तर में पाँच हटाएंगे क्या आ जाएगा बहत्तर। और 112 से भाग लगाने पर चार शेष आ रहा है तो चार हटा लेंगे क्या मिल जाएगा 108। अब इसका लेंगे एचसीएफ। बड़ी से बड़ी संख्या पूछे तो एलसीएम और छोटी से छोटी सॉरी बड़ी से बड़ी संख्या पूछे तो एचसीएफ और छोटी से छोटी संख्या पूछे तो एलसीएम। अब तीनों का एल सी एचसीएफ ले लेते हैं। अब एचसीएफ का मतलब क्या होता है, जिससे साठ में भी भाग लग जाए, बहत्तर में भी लग जाए, एक सौ आठ में भी लग जाए। तो बाय ऑप्शन देख लेते हैं, चौबीस से साठ में तो भाग लगेगा नहीं, छत्तीस से साठ में भाग लगेगा नहीं, अड़तालीस से भी साठ में भाग लगेगा नहीं, तो एक ही ऑप्शन बचता है हमारे पास, ऑप्शन नंबर डी बारह। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगला हमारा सवाल है, वह छोटी सी, वह कौन सी न्यूनतम संख्या है जिसे दोगुना करने पर बारह, अठारह, इक्कीस और तीस से पूर्णतः विभाजित हो जाती है। मतलब ये पूछ रहा है कि एक ऐसा छोटा से छोटा संख्या बताओ जिसको अगर दो गुना कर दे ना, कोई एक संख्या है जिसको अगर दो गुना कर दें तो बारह से अठारह से इक्कीस से और तीस से विभाजित हो जाए। मतलब अब एक ऐसा संख्या बताना है तो हम एक काम करते हैं, इन सब का एलसीएम ले लेते हैं। इन सब का एलसीएम लेंगे तो वो क्या होगा ना, जो भी एलसीएम लेंगे वो दो गुना होगा, वो उत्तर नहीं होगा, वो उस संख्या का दो गुना होगा। मतलब ये किसी संख्या का दो गुना जो करेंगे वही इसका एलसीएम होगा। पहले इसका एलसीएम ले लेते हैं। एलसीएम अगर हम निकालें तो सबसे बड़ी संख्या तीस हम लोग पहले ले लेते हैं और तीस। अब आते हैं, तीस का कहानी खत्म है। बारह, बारह को हम लोग छः गुना दो लिख सकते हैं और तीस में तो छः गुना पाँच है, छः आ ही गया, बच गया, सॉरी तीस को हम लोग छः गुना पाँच लिख सकते हैं और बारह को हम लोग क्या लिख सकते हैं, छः गुना दो। अब ये छः तो तीस में आ ही चुका है और दो नहीं आया तो दो हम लोग दे देते हैं। आगे बढ़ते हैं, अट्ठारह, अट्ठारह को हम लोग क्या लिख सकते हैं, छः गुना तीन। तो इस तीस में, इस तीस में छः पच्चे तीस है, छः पच्चे तीस है, तो छः ही आ गया है, छः तो आ ही गया, बचा क्या, तीन लाने के लिए बचा है, तो इस तीन इसको दे देते हैं। अब एक अठारह का काम खत्म हो गया, अब बचा इक्कीस, इक्कीस को लिख सकते हैं सात गुना तीन, तीन तो आ ही चुका है, इसको सात दे देते हैं, क्या हो जाएगा, सत्या इक्कीस, इक्कीस दूना बयालीस और बयालीस को तीन से गुना कर लेते हैं। बयालीस को तीन से गुना करेंगे क्या मिल जाएगा, तीन दूना छः, चार तिया बारह, एक जीरो है तो बारह सौ साठ। तो क्या आया ना, ये x गुना दो बराबर आया बारह सौ साठ। तो x का वैल्यू निकालने के लिए क्या करेंगे, ये दो से बारह सौ साठ को काट लेते हैं, क्या आ जाएगा छः सौ तीस, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, जब किसी संख्या को आठ से भाग देते हैं तो शेष छः बचता है, जब उसे सात से भाग दिया जाता है तो शेष पाँच बचता है, तो वह संख्या क्या है। सिंपल सी बात यह है, कोई एक ऐसा संख्या बताना है जिसमें सात से अगर भाग लगा दे तो शेष पाँच आए। ऑप्शन चेक करते हैं, चौवन में अगर सात से भाग लगाते हैं तो सात सत्ते उनचास, पाँच शेष बच रहा है इसमें। और चेक करते हैं, पैंतीस में सात से भाग लगाएंगे पूरा पूरा कट जा रहा है, पाँच शेष नहीं बच रहा है। सैंतीस में सात से भाग लगाते हैं, सात पच्चीस पैंतीस, शेष दो बच रहा है, जबकि शेष बचाना है पाँच। और इक्यावन में अगर सात से भाग लगाते हैं, सात सत्ते हो गया उनचास और शेष बच गया दो, जबकि शेष बचाना है पाँच, तो एक ही ऑप्शन बचता है, ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करें जो दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात से पूर्णतः विभक्त हो। मतलब चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या, एक ऑप्शन तो मेरा यही निकल गया, हमसे बोला है चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या, यहाँ पर तीन ही अंक है। अब हमसे ये करा है कि दो से भी भाग लगना चाहिए, तीन से भी लगना चाहिए, चार से भी लगना चाहिए, पाँच और छः और सात से भी लगना चाहिए। तो हमें एक संख्या मिला पाँच, तो पाँच से तो लगना चाहिए। देखते हैं ये ऑप्शन तो पाँच से भाग लगेगा नहीं, क्योंकि पाँच से भाग लगने के लिए अंतिम में या तो शून्य होना चाहिए या तो पाँच होना चाहिए। इस ऑप्शन में भी नहीं लगेगा, तो एक ही ऑप्शन बचता है हमारे पास, A number option. By option आसानी से काम हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। दो संख्या चार अनुपात पाँच के अनुपात में है, उनका लौ सौ एक सौ बीस है, तो संख्या क्या होगा। तो हम ये कह रहे हैं कि संख्या का अनुपात चार अनुपात पाँच है, तो कहेंगे चार और पाँच का एलसीएम क्या हो जाएगा, चार और पाँच का एलसीएम कहेंगे पाँच चौके बीस, तो अनुपात से एलसीएम बीस हो गया। और यहाँ पर संख्या के हिसाब से एक सौ बीस है, बीस बराबर एक सौ बीस के, तो एक किसके बराबर हो जाएगा, एक बराबर छः के, एक बराबर छः के तो चार बराबर छः चौके चौबीस, तो ऑप्शन नंबर चौबीस एक ही ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर सी में हो जाएगा। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 10, 16 तथा 24 तीनों से विभाजित होने वाली सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या ज्ञात करें। मतलब 10, 16 और 24 से भाग लगने वाला एक स्क्वायर नंबर बताना है, सबसे छोटा स्क्वायर नंबर। अगर हम देखें 900 तो स्क्वायर नंबर है ही, तीस का है, 1600 भी स्क्वायर नंबर है, 2500 भी स्क्वायर नंबर है और 3600 भी सारा का सारा स्क्वायर नंबर ही है। अगर हम ये कहें इसमें कि 24 से भाग लगना है, 24 से भाग लगने का मतलब 8 से भी भाग लगना और 3 से भी भाग लगना। हम लोग ये देखते हैं 3 से किसमें किसमें भाग लगेगा, 9 है तो 3 से भाग लगेगा ही, 6 और 1 हो जाता है 7, 7 में 3 से भाग लगेगा नहीं, ये तो गया। 5 और 2 हो गया 7, 7 में 3 से भाग लगेगा नहीं, ये गया। 3 और 6 हो गया 9। अब इसमें भी 3 से भाग लग रहा है और 900 में भी 3 से भाग लग रहा है। अब हम ये करें, अब 3 से तो नहीं आंसर आ सकता है, आठ से चेक कर लेते हैं, देखते हैं आठ से क्या नौ सौ में भाग लगेगा। तो आठ एक कम हो गया आठ, दस बच गया, फिर एक बार में बीस नहीं भाग लग रहा, आठ से इसमें भाग ही नहीं लगा, तो एक ही ऑप्शन बचता है ऑप्शन नंबर डी। तीन से भी लगना चाहिए, आठ से भी लगना चाहिए, एलसीएम में तो यही होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगला सवाल आसान सा ही सवाल है। दो पर पावर तीन गुना तीन पर पावर दो गुना पाँच, इन सब ये सारा दे रखा है, हमसे लघुत्तम समापवर्तक पूछा है। तो लघुत्तम समापवर्तक का मतलब होता है कि पावर में सबसे बड़ा लेना। अगर हम दो का पावर यहाँ देखें, दो का पावर आ, दो का पावर तीन है और इधर आते हैं तो दो के पावर चार है और यहाँ दो पर पावर पाँच है। इन तीनों में सबसे बड़ा पावर हो गया दो पर पावर पाँच। अब इस ऑप्शन में भी है, उस इस ऑप्शन में भी है, और नेक्स्ट बाकी इस ऑप्शन में दो पर पावर पाँच है नहीं, इस ऑप्शन में भी नहीं है। अगर तीन पे आके देखें तो तीन का स्क्वायर, तीन पे पावर चार और तीन पे पावर तीन, तो सबसे बड़ा हो गया क्या, तीन पे पावर चार। तो तीन पे पावर चार यहाँ भी है, यहाँ भी, इन दोनों में है। अब अगर आए पाँच पे तो पाँच है और पाँच का स्क्वायर है, पाँच पे पावर तीन है, बड़ा पावर हो गया पाँच पे पावर तीन, तो पाँच पे पावर तीन हो गया। नेक्स्ट में देख रहे हैं एलसीएम में क्या होता है कि जो सब में नहीं भी है उन सबको भी लेना पड़ता है। ग्यारह ग्यारह इसमें इसमें फिर भी ग्यारह लेना पड़ता है, तीनों में नहीं भी हो फिर भी लेना पड़ता है। तो इस ऑप्शन में तो ग्यारह है नहीं, एक ही ऑप्शन बचता है हमारा ऑप्शन नंबर बी। चलिए <clears throat> अगले सवाल पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन सारे संख्याओं का लॉसो निकालना है, एलसीएम निकालना है। तो हम लोग जानते हैं एलसीएम से पाँच, एलसीएम में पाँच से भी भाग लगेगा, छः से भी, आठ से भी, नौ से और बारह से भी। तो हम लोग इसका एलसीएम देख लेते हैं, नौ से भाग लगने वाला संख्या ढूंढ लेते हैं। तो नौ की विभाजकता का नियम हम लोग शुरू से ही देख रहे हैं, दो और एक हो गया तीन, तीन में नौ से भाग नहीं लगेगा, ये एलसीएम नहीं होगा। साठ में तो नौ से भाग नहीं लग रहा है। अगर यहाँ पर देखें तो तीन और दो हो गया पाँच, पाँच में नौ से भाग लगेगा नहीं लगेगा, इसमें भी ये भी उत्तर नहीं होगा, एक ही ऑप्शन बचा ऑप्शन नंबर डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। फिर से वही सवाल है, सात आठ नौ का लघुत्तम समापवर्तक। अब ये छोटा सा नंबर है सात आठ नौ का एलसीएम बाय ऑप्शन क्या ऐसे भी बना सकते हैं, सात आठ और नौ तीनों में कुछ कॉमन वन तो है नहीं, तीनों गुना हो जाएगा। तो नौ अट्ठे हो गया बहत्तर और बहत्तर को सात से अगर गुना कर ले, सात दूना चौदह का चार, बाकी एक सत्ते उनचास और एक पचास, पाँच सौ चार, ऑप्शन नंबर ए हो गया। जिस हिसाब से बनाना चाहे आप बना सकते हैं, छोटा सा नंबर ही है। चलिए अगले सवाल पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो संख्याओं का योगफल पैंतालीस है, उन संख्याओं का अंतर, मतलब ये दो संख्याओं का योगफल पैंतालीस है तो ये कह सकते हैं ए प्लस बी हमें दे दिया है पैंतालीस। अब कह रहा है उन संख्याओं का जो अंतर है ए माइनस बी है वो उनके योग का एक बटे नौ है, मतलब ये जो योग है ना इसका एक बटे नौ है, तो पैंतालीस गुना एक बटे नौ कर देते हैं, क्या आ जाएगा पाँच, तो ए माइनस बी है पाँच। यहाँ से दोनों को जोड़ लेते हैं, ए प्लस ए हो गया टू ए, एक बी प्लस में एक बी माइनस में कैंसिल हो गया, तो पैंतालीस और पाँच हो गया पचास, टू ए बराबर पचास, तो ए बराबर क्या आ जाएगा पच्चीस, ए का मान आ गया पच्चीस। अब एक काम करते हैं, ए प्लस बी मिलकर पैंतालीस है, जिसमें से ए अकेला पच्चीस है, पैंतालीस में से पच्चीस हटा लेते हैं तो बाकी बचा बीस क्या होगा, बी होगा। अब हमसे पूछ रहा है उन संख्याओं का लॉस हो, इन दोनों का लघुत्तम समापवर्तक क्या हो जाएगा, तो 25 और 20 का एलसीएम हो जाता है 100, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 48, 24 और 72 का महत्तम समापवर्तक एच सी एफ पूछ रहा है। तो एच सी एफ से जानते हैं क्या होता है, 48 में भी भाग लग जाएगा, 24 में भी लग जाएगा, 72 में भी लग जाएगा। अगर पहला ऑप्शन देखिए 24, 24 से 48 में भाग लग जाता है, 24 से 24 में भी भाग लग जाएगा, 24 से 72 में भी भाग लग जाएगा, तो एच सी एफ हो सकता है। बाकी आगे पहले चेक कर लेते हैं। 36 से 48 में भाग लगेगा नहीं, 5 से 48 में भाग लगेगा नहीं, 9 से 48 में भी भाग लग रहा है, 9 से 24 में तो भाग लगेगा नहीं, एक ही ऑप्शन हमारे पास बचता है, ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सेना अधिकारी अपने सैनिकों का 12, 15, 18 और 20 की पंक्ति में खड़ा करना चाहता है। यदि वह यह भी चाहता है कि सेना एक ठोस वर्ग के रूप में हो तो कम से कम कितने सैनिक की आवश्यकता होगी। मतलब कि संख्या जो है ना एक वर्ग के रूप में बोल रहा है, होना चाहिए ठोस वर्ग के रूप में, स्क्वायर के रूप में। 180 देखे तो स्क्वायर नंबर है नहीं, 360 देखे तो स्क्वायर नंबर है नहीं, 900 देखे तो 30 का स्क्वायर है, 1440 भी स्क्वायर नंबर है नहीं, एक ही ऑप्शन बचता है, ऑप्शन नंबर सी हो गया। सिंपल सी बातें हैं। चलिए इसमें कुछ करना ही नहीं पड़ा। अगले सवाल की ओर बढ़ते, जहाँ जरूरत पड़ेगा वहाँ हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन, जहाँ जरूरत नहीं पड़ेगा वहाँ हम लोग बाय ऑप्शन काम कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। बाकी अगर इसको बनाना चाहते हैं कैसे बनेगा, तो पहले इन सब का एलसीएम लेना होगा। इन सभी का हम लोग जब एलसीएम ले लेंगे तो उसे फैक्टराइज करना पड़ेगा। जैसे क्या है ना, इसको चलो बना ही लेते हैं इसको। तो अगर by the way by option नहीं हो पाता तो हम क्या करते, पहले इन सब का एलसीएम लेते हैं। तो ये हो गया 20 और 20 हो गया और 12, 12 को लिख सकते हैं 4 गुना 3। इस 20 में तो 4 है ही, 3 नहीं है, 3 इसमें डाल देते हैं तो 12 का कहानी खत्म। अब है 15, 15 को लिख सकते हैं 5 गुना 3, 5 तो 20 में है ही और 3 आ ही चुका है, तो 15 का कहानी खत्म। अब आता है 18, 18 को लिख सकते हैं 9 गुना 2, 2 तो इस 20 में आ ही गया है। अब बचा 9, 9 तो 9 का 9 को 9 में क्या होता है, 2 बार 3 है, एक बार 3 तो आ ही चुका है, एक बार 3 हम लोग ले लेते हैं, तो 18 का कहानी भी खत्म। तीन तिया नौ, नौ दूना अठारह, एक सौ अस्सी आया एलसीएम। अब इसको करेंगे फैक्टराइज, फैक्टराइज करेंगे, 2 से लग गया 90 बार में, फिर 2 से आ जाएगा 45 बार में, फिर 5 से आ जाएगा या 3 से आ जाएगा 15 बार में, और फिर 3 से आ जाएगा 5 बार में। तो 2 का तो जोड़ा लग गया, 3 का भी जोड़ा लग गया, इस 5 का जोड़ा नहीं लगा ना, तो इसी ये जो एलसीएम आया था 180, जिसका जोड़ा नहीं लगता है उसी से इसमें गुना कर लेते हैं, अठारह पच्चीस नब्बे, यही हो जाता है हमारा उत्तर। तो बाय ऑप्शन हम लोग आसानी से काम कर लिए। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नापने की तीन छड़ क्रमशः चौंसठ सेंटीमीटर, अस्सी सेंटीमीटर, छियानवे सेंटीमीटर लंबी है। इनमें से कोई भी छड़ का प्रयोग करके कम से कम किस लंबाई का कपड़ा पूर्णतः मापा जा सकता है। अब इस सवाल को अगर सही तरीके से ना बनाए ना तो ये आंसर गलत आ जाएगा या फिर ऑप्शन ही नहीं मिलेगा। इस सवाल में क्या है ना, हम लोग यहाँ पर अगर देखें कम से कम तो या ये कौन सा मापने की छड़ निकालने की की बात कर रहा है तो यहाँ HCF निकाल सकते हैं। लेकिन अगर सवाल को ये देखें ना, हमसे कह रहा है कि ये चौंसठ चौंसठ से मापना है, अस्सी से मापना है या छियानवे, तीनों में से किसी एक का प्रयोग करके मापना है। ये नहीं बोला है कि चौंसठ को मापना है, अस्सी को मापना है या छियानवे को मापना है। सिंपल सी बात है समझना। अगर ऐसा कहता कि चौंसठ को मापना है, अस्सी को मापना है, छियानवे को मापना है, तो हम लोग निकालते HCF। लेकिन ऐसा नहीं कहा है, ये बोल रहा है चौंसठ वाले का प्रयोग करके मापना है, अस्सी वाले का प्रयोग करके मापना है या फिर छियानवे वाले का प्रयोग करके मापना है, तो इन चारों में से किसको पूरा पूरा मापा जा सकता है। तो इस कंडीशन में हम लोग लेंगे LCM। सिंपल सी बातें समझ में आ गई होगी। तो इन तीनों का LCM ले लेते हैं, जिस मेथड से भी निकालना हो निकाल सकते हैं। तो इन तीनों का जब हम लोग LCM लेते हैं तो ये बड़ा संख्या ले लिए छियानवे। हम इसको अगर तोड़ भी ले साथ ही साथ छियानवे को बारह अट्ठे छियानवे तो लिख ही सकते हैं। अब आते हैं अस्सी, अस्सी को क्या लिख सकते हैं, दस गुना आठ, आठ तो आ ही चुका है, अब बचा क्या दस, दस में है एक बार दो, एक बार पाँच, एक बार दो तो इस बारह में आ ही चुका है, तो बचा सिर्फ पाँच इसको दे देते हैं। अब बचा क्या चौंसठ, चौंसठ को लिख सकते हैं आठ गुना आठ, आठ गुना आठ में एक बार आठ तो आ ही चुका है, बचा एक बार आठ। अब इस आठ में एक बार चार है तो हम कह सकते हैं कि एक बार चार तो इसमें आ ही चुका है, बच गया दो, दो इसको दे देते हैं। तो हो गया, सिंपल सी बात है, LCM निकल गया। तो क्या आ जाएगा बारह अट्ठे छियानवे, पाँच दूना दस, नौ सौ साठ सेंटीमीटर। तो हमारा आंसर LCM आया नौ सौ साठ सेंटीमीटर, लेकिन ऑप्शन सारा मीटर में है। तो सेंटीमीटर को मीटर में बनाने के लिए सौ से भाग लगा देते हैं, तो नीचे दो जीरो है तो दो अंक के बाद लगा दिए पॉइंट, नौ दशमलव छः जीरो, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगला सवाल है दो सौ और छः सौ तक कितनी संख्या चार पाँच और छः से पूर्णतः विभाजित है। तो सिंपल सी बात है, सबसे पहले चार पाँच छः का LCM ले लेते हैं, चार पाँच छः का LCM हो जाएगा साठ, मतलब ऐसा संख्या बताना है दो सौ तीन, सॉरी दो सौ और छः सौ के बीच का ऐसा संख्या बताना है जिसमें साठ से भाग लग जाए। तो एक काम करते हैं, सिंपल सी बात है कि इस दो सौ में साठ से भाग लगाते हैं। अगर दो सौ में साठ से भाग लगाते हैं तो क्या आएगा, अ, तीन बार में लगेगा, शेष से हमें कोई मतलब नहीं है, तीन बार में लग रहा है। तो ये कहेंगे कि दो सौ तक में, दो सौ तक में साठ से भाग लगने वाले तीन संख्या है। फिर इस छः सौ में भी LCM साठ से भाग लगा देते हैं, क्या आ जाएगा दस। इसका मतलब ये होगा कि एक से लेके छः सौ तक में साठ से भाग लगने वाले संख्या है दस। तो सिंपल सी बात है, हमसे क्या पूछा है, दो सौ से तीन सौ के बीच में, तो हम लोग क्या करते हैं, इस दस में से इस तीन का तो काम नहीं है ना कि दो सौ तक में तीन संख्या है जिसमें साठ से भाग लगेगा, तो इसका तो हमें काम ही नहीं है, दो सौ के बाद का काम है, तो इससे हम दस में से तीन हटा लेते हैं, क्या मिल जाएगा सात। तो सात ऐसे संख्या हैं जिसमें दो सौ और जिसमें साठ से भाग लग जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सात बटे नौ, तीन बटे छत्तीस और ग्यारह बटे एक सौ आठ का लघुत्तम समापवर्तक क्या होगा। जब भी भिन्न में आए और लघुत्तम समापवर्तक पूछे, एलसीएम पूछे, तो ऊपर वाले संख्याओं का एलसीएम लेना है और नीचे वाले संख्याओं का एचसीएफ लेना है। तो सात तीन ग्यारह का एलसीएम ले लेते हैं, तीनों अभाज्य संख्या है तो तीनों को गुना कर लेते हैं, सात और गुना तीन हो गया इक्कीस, और इक्कीस को ग्यारह से अगर हम लोग गुना कर ले, इक्कीस को ग्यारह से ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह और दूना बाईस और एक दो सौ इकतीस, एक ही ऑप्शन में दो सौ इकतीस ऊपर दिख रहा है तो ऑप्शन नंबर डी कर लेते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, आखिरी सवाल है हमारा, नौ छः और बारह का महत्तम समापवर्तक क्या होगा। एच सी एफ हमसे पूछा जा रहा है, तो एच सी एफ का मतलब सिंपल सी बात है, ऐसा संख्या बताना है जिससे नौ में भी भाग लग जाए, छः में भी लग जाए और बारह में भी लग जाएगा। पहले ऑप्शन देखिए छः, छः से तो नौ में भाग लगेगा नहीं, ये होगा नहीं। दो से अगर देखें तो नौ में भाग लगेगा नहीं, दूसरा ऑप्शन भी नहीं होगा। तीन से देखें तो नौ में भी भाग लग जाता है, छः में भी लग जाता है, बारह में भी लग जाता है, ये उत्तर हो सकता है। चार से अगर देखें तो चार से नौ में भाग लगेगा नहीं, तो बचा मेरा ऑप्शन नंबर सी। तो इस तरीके से हमारा एलसीएम और एचसीएफ समाप्त होता है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया हो और होगा, और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ हमारे कुछ सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, इनके साथ आप मेरे, इनसे आप मेरे से जुड़ सकते हैं। चलिए तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में न्यू एक्सरसाइज के साथ। धन्यवाद।